दोस्तों आप मेंसे करीब सभी ने अपनी लाइफ में एक बार तो ट्रेन में सफर किया होगा और आपने नार्मल रेलेवेट्रेक पर सफर किया होगा पर आज मैं आपको दुनिया के कुछ ऐसे खतरनाक रेलेवेट्रेक्स के बारे में बताने वाला हूँ जिस पर आप भूल कर भी कभी सफर नहीं करना चाहेंगे इसमें कुछ ट्रेक्स तो इतने खतरनाक हैं कि कमचोर दिल वालों को यहां से सफर नहीं करने दिया जाता और कुछ तो ऐसे हैं जिनको बनाने में काफी वरकर्स ने अपनी जान गमा दी तो चलिए दिखाते हैं काउं से हैं यह वो दुनिया के साथ सबसे खतरनाक रेलवे ट्रेक्स नमस्कार दोस्तो हमारे येटूब चैनल में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है मैकलॉग मार्केट रेलवे ट्रेक थाइलेंड दोस्तो वैसो तो ये ट्रेन यात्रियों के लिए काफी सुरक्षित है पर बाहर मौझूद लोगों के लिए ये ट्रेन काफी बड़ा खत्रा है नहीं समझे चलिए मैं समझाता हूँ दोस्तो थाइलेंड के मैकलॉग रेलवे स्टेशन के पास की पट्रियां शहर के भरे मार्केट के बीचों बीच से होकर गुजरती है हैरानी की बात ये है कि पट्रियों पर यहां के सबसे बड़ी सबजी मंडी लगती है यहां जगा की कमी होने के कारण काफी लोग अपनी दुकान रेलवे पट्री पर भी लगा लेते हैं पर ट्रेन की आवास सुनते ही सब अपना समान समेटने लगते हैं और ट्रेन के जाते ही सब वापस अपनी दुकान लगा लेते हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि ट्रेन और इन लोगों के बीच में सिर्फ एक फीट की दूरी होती है जिस वज़ा से इन लोगों पर हमेशा जान का खतरा बना रहता है अर्जिन्टाइना में बना ये रेलवेट ट्रेक दुनिया की सबसे खतरनाक रेलवेट ट्रेक में से एक है आपको बता दें कि इस रेलवेट ट्रेक का निर्माड 1948 में किया गया था और इसको बनाने में कुल 27 साल लग गए थे दोस्तो इस railway track को train to the clouds भी कहा जाता है आपको बता दे कि इस train की पटरी जमीन से करीब 4220 मीटर की उचाई पर बनाई गए है इसी वज़ा से लोग इस train में सफर करने से कतराते हैं ये train करीब एक कई सुरंग और 31 पुलों से होकर गुजरती है दोस्तो ये railway track एंडीज माउंटेन से होकर गुजरता है और ये track उतर पस्चिमी अर्जेंटाइना को चिली देश से जोडता है आपको बता दे कि इस railway track की हाइट ज्यादा होने के करण यहाँ का railway विभाग रोजाना इस track की जाच करता है एसो मिनामी रूट जापान यह रेल रूट जापान का सबसे खतरनाक रेल रूट माना जाता है इस पटरी का कुछ भाग पतले लोहे के पुल से होकर गुजरता है जो दोनों ही तरप से खुला हुआ है इसलिए ट्रेन चालक को बड़ी ही साउधानी से ट्रेन चलानी पड़ते है क्योंकि ड्राइबर का एक गलत कदम ट्रेन को पटरी से सीधा नीचे गिरा सकता है और दोस्तों यह खत्रा सिर्फ यहीं खत्म नहीं होता आगे जाकर इस ट्रेन को ऐसो मिनामी जोला मुखी के पास से होकर गुजरना पड़ता है एसब मिनामी जापां का सबसे बड़ा और खतरनाक सकरिय जोला मुखी है जिससे हर वक्त यात्रियों पर जोला मुखी का खत्रा बना रहता है यहां सफर करने के दौरान आप बड़ी आसानी से इस ट्रेक के पास जलते हुए लावा को देख सकते हैं भगवान न करे लेकिन अगर इस जौला मुखी में 20 फोट हुआ तो इन यात्रियों को कोई नहीं बचा सकता यहां से गुजरते हुए घने जंगल और गहरी घाटिया नजराएंगी जो उपर से देखने में काफी डरावनी लगती है रामेश्वरम रेलवे ट्रेक चेन नहीं दोस्तो अब तक आपने दुनिया की कई खतरनाक रेलवे ट्रेक देखे हैं पर आब आपको दिखाते हैं भारत का सबसे खतरनाक रेलवे ट्रेक दोस्तो दचिट भारत में मौजुद ये रेलेवे ट्रेक तमिलनाडू के रमेश्वरम को पंबन दूइप से जोडता है इसलिए इसे पंबन ब्रीज भी कहा जाता है इस पुल की टोटल लंबाई करीब 2 किलो मीटर है इस ब्रीज का निर्माड अगस्त 1911 में शुरू किया ग तब ट्रेन में बैठे यात्रियों की सासे थम जाती है यहां आकसर आने वाली तूफानों और तेज हवाओं के बीच इस रेलेवे ट्रेक पर चलती ट्रेन का सफर इतना रोमांचक और खतरनाक होता है कि लोग यहां जाने से भी कतराते हैं दोस्तों डेथ रेलेवे ट्रेक थाइलैंड के शहर बैंकॉक को बर्मा के सहर रंगून से जोडता है इस रेलेवे ट्रेक की टोटल लंबाई करीब 415 किलोमीटर है ये रेलवेट ट्रेक इतना खतरनाक है कि 1947 में इस रेल ट्रेक को बंद कर दिया गया था और इसका करण जान कर किसी की भी रूह काप जाएगी इस रेलवेट ट्रेक को बनाने में करीब 90,000 से जादा लोगों ने कवाई नद गिरने की वज़ा से अपनी जान गमा दे इसलिए इस रेलवेट ट्रेक को डेथ रेलवेट ट्रेक कहा जाता है दोस्तों इस दुरगतना के बावजूद भी इस रेलवेट ट्रेक को 10 साल बाद 1957 में फिर से खोल दिया गया है यहां सराती हवा फरफड करती हुई ट्रेन की आवाज और दिल धला देने वाली उचाई ट्रेन में बैठे लोगों के लिए रोगटे खड़े कर देती है यहां सफर करना कमजोर दिल वालों के लिए बस की बात नहीं है जकारता रेल रूट जकारता रेल रूट इंडोनेसिया दोस्तों इंडोनेसिया में चलने वाली यह हाई स्पीड ट्रेन जकारता को इंडोनेसिया के शहर बंडन से जोडती है जकारता से बंडन तक का यह सफर स से आप जान चुके होंगे कि हमने ये ट्रेन क्यों एड की है दोस्तो इस सफर का असली मज़ा तब शुरू होता है जब ट्रेन घने ट्रोपिकल जंगल के उपर से बनाए गए ब्रिज से होकर गुजरती है तब मंजर काफी भयानक हो जाता है क्योंकि ट्रेन से नीचे देखत पूटिन के उपर चलती है इस खतरनाक पहाड पर इस्तिती रेलेवेट ट्रेक करीब 12 किलोमेटर लंबा है वनने 105 में बनाय गया ये रेलेवेट ट्रेक इंजिनरिंग का एक बहतरी नमोना है इस ट्रेक की एक तरफ उचे पहाड है तो दूसरी तरफ गहरी खाई जिसे दे देवेज नोइज यानि शैतान की ना कहा जाता है इस पट्री की टर्निंग इतनी शार्फ है कि ट्रेन की पट्री से सिलिप होने का खतरा हमेशा बना रहता है अगर आप एडवेंचर के सौकीन है और आपका दिल मजबूत है तो आपको इस रेलेवेट ट्रेक पर एक बार स करना चाहेंगे हमें कमेंड में बताएं दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो गई तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिगा और हमारे युट्व चैनल को सब्सक्राइब कीजिगा इसे के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे जैहिन बंदे मातरम